प्रशनावनी 10.1 प्रशन चार है एक वृत्त खीचिये और एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं खीचिये कि उनमें से एक स्पर्श रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो प्रशन के अनुसार हमें इस दी गई रेखा के समांतर इस वृत्त पर दो रेखाएं बनानी हैं उनमें से एक रखाय ऐसी होगी जो इस वृत्त के लिए स्पर्श रेखा होगी स्पर्श रेखा वो होती है जो वृत्त को केवल एक बिंदू पर काटती है या एक बिंदू पर प्रतिछेद करती है और दूसरी छेदक रेखा हो छेदक रेखा वह होती है जो वृत्त को दो बिंदू पर प्रतिछेद करती है लेकिन condition ये है शर्ट ये है कि जो दी गई रेखा है उसी के समांतर ये दोनों रेखाएं होनी चाहिए तो आईए देखते हैं सबसे पहले ये एक हरे वाली जो रेखा है यह दी गई रेखा के समांतर है और वृत पर एक स्पर्ष रेखा है क्योंकि यह वृत को केवल एक बिंदू पर स्पर्ष कर रही है इसी प्रकार से इसी दी गई रेखा के समांतर यह एक और रेखा है जो की वृत को दो बिंदू पर प्रतिछेद कर रही है इसलिए यह है एक छेदक रेखा तो देखा बच्चो दी गई रेखा के समांतर हमने दो रेखाए कीची है एक स्पर्श रेखा और दूसरी छेदक रेखा धन्यवाद